सीथ हमेशा सही दे कर जाते हैं हालात सिखा देते हैं बाते सुनना और सहना वरना हर सक्स अपने आप में बात्सा होता है अगर इनसान का चडित्र कपरों से तै होता तो कपरों की दुकान आज मंदिर कहलाती अपने जख्मों को लोगों को दिखाने से पहले ज़रा सोच लेना चाहिए क्योंकि आजकल लोग जख्मों पर मरहम नहीं नमक लगाया करते हैं सिर्फ पंक जरूरी नहीं है आस्मानों के लिए हौसला भी चाहिए जनाब उची पुरानों के लिए जीतने वाले संभावनाओं को देखते हैं जबकि हारने वाले समस्याओं को देखते हैं वैसे ही जीतने वाले सोच कर बोलते हैं जबकि हारने वाले बोल कर सोचते हैं हैं जिनके पास अपने वह अपनों से झगरते हैं नहीं जिनका कोई अपना वह अपनों को तरसते हैं खामोसी का मतलब लिहाज भी होता है, पर कुछ लोग इसे कमजोरी समझ लिया करते हैं हथेली तब भी छोटी थी, हथेली आज भी छोटी है, पहले खुसियां बटोरने में चीजे छूट जाती थी, आज चीजे बटोरने में खुसियां छूट जाती है हसने से बेवकूप समझे जाने का डर है, रोने से जजबाती समझे जाने का डर है, कोशिस करने में असफलता का डर है, आशा में निरासा का डर है, और जीने में मरने का डर है अब ये आप पर निर्वर करता है कि आप कैसा जीवन चाहते हैं गुलजार ने क्या खूब लिखा है लोग जब अनपड थें तो पड़िवार एक हुआ करते थे मैंने तोटे हुए पड़िवारों में अक्सर पड़े लिखे लोग ही देखे है मन से ज़्यादा उपजाओ जगह कोई नहीं है क्योंकि वहाँ जो कुछ भी बोया जाए वो बढ़ता जरूर है फिर चाहे वो विचार हो नफरत हो या फिर प्यार सच्चाई के लिए कुछ भी छोड़ देना चाहिए पर किसी के लिए भी सच्चाई नहीं छोड़ना चाहिए असली मर्द हालातों से लड़ते हैं और कमजोर मर्द घर की औरतों से ग्यान धन से उत्तम है क्योंकि धन की हमें रक्षा करनी पड़ती है जबकि ग्यान हमारी रक्षा करता है कौन क्या कर रहा है कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है इन सब से आप जितना दूर रहेंगे यकीन मानिये उतना ही खुस रहेंगे सब के सामने की गई आलोचना अपमान में बदल जाती है जबकि वही आलोचना एकांत में बताने पर सलाह बन जाती है जरूरत के मताबिक जिन्दगी जियो साहब ख्वाही से तो बादसाहों की भी अधूरी रह जाती है ऐसे ही सांदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पेल आइकन को जरूर दबा दें